sukma जिले का एकमात्र पर्यटक स्थल बदहाली का शिकार हो चुका है। बताते चले कि वन विभाग ने तुंगल बांध को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने के लिए करीब डेढ़ करोड़ से भी ज्यादा की राशि खर्च की थी, लेकिन रखरखाव के अभाव के चलते इस पर्यटक स्थल की दशा बिगड़ गई। और इतना ही नहीं, तुंगल जलाशय के नाम से प्रसिद्ध बांध कभी क्षेत्र के किसानों के लिए वरदान साबित हुआ करता था। बांध के पानी से किसानों की खेत सिंचाई तक होती थी। पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के बाद धीरे धीरे वन अफसरों ने तुंगल बांध की ओर ध्यान देना छोड़ दिया। रखरखाव नहीं होने की वजह से तुंगल बांध पूरी तरह से उजड़ गया है।
सर मैं बचेली से आया हूँ। कुछ सालों पहले भी मैं यहाँ आया था। उस वक्त तो यहाँ की परिस्थिति काफ़ी अच्छी थी, पर उसी चीज़ों को याद करते हुए आज फिर हम अपने परिवार के साथ घूमने आए। देख रहे हैं बदहाली का स्थिति है, लोगों को देखभाल का ज़रूरत है इसमें, और काफ़ी ज़्यादा हद तक पहले के मुकाबले अब ये चेंज हो चुका है।
हाँ अच्छी जगह है ये देखने सुनने के लिए। और आपके बस्तर जंगल में बना हुआ ये एक पार्क है, बहुत अच्छा पार्क है। अगर इसका बढ़ावा किया जाए, इसको प्रचारित किया जाए तो अच्छा चलेगा ये, और लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बन सकता है ये। कमी यही है कि इसमें थोड़ा साफ सफाई की जरूरत है, कुछ जो यहाँ के कार्यकर्ता उन लोगों को रहना चाहिए सामने में, ऐसा तो कुछ दिखा नहीं।
Tungal Bandh को टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप करने के लिए अभी हम प्लान कर रहे हैं। तो उसमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को हमने निर्देश दिए हैं कि उसके लिए डीपीआर बनाए सो that eco tourism के रूप में वो डेवलपमेंट क्या क्या जो भी कर सकते हैं नियम अनुसार उसको हम आगे प्रोसेस करके बनाते हैं।
sukma जिले का एकमात्र पर्यटन स्थल तुंगल बांध इन दिनों बर्बादी की कगार पर पहुंच गया है। sukma वन विभाग ने कैंपा मद और विभागीय मद से डेढ़ करोड़ से ज्यादा की राशि इस पर खर्च की गई है। सौंदर्यीकरण के नाम पर खर्च की गई राशि आज व्यर्थ साबित हो रही है। कभी तुंगल जलाशय का पानी सिंचाई के लिए इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन जब से पर्यटन पर्यटन स्थल बनाने के बाद से यहाँ सिंचाई के लिए इस पानी को पानी पर रोक लगा दी गई थी। आज ना तुंगल जलाशय ना पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो पाया, ना किसानों को यह सिंचाई की सुविधा मिल पा रही है। पूरी तरह से जो सरकारी राशि इस पर खर्च की गई है वह बर्बाद होता नजर आ रहा है। सलीम शेख, NDTV, Sukma.